एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपना बहुत सारा ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ ये burger की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बहुत सिंपल रेसिपी है, बहुत झटपट से बनती है। तो चलिए इसे बनाने चलते हैं। burger बनाने के लिए सबसे पहले हम उसकी आलू की टिक्की बना लेंगे। उसके लिए मैंने ये आलू लिए हैं, बॉयल्ड आलू लिए हैं, तीन से चार आलू। उसे हम इसे ग्रेटर की हेल्प से है ग्रेट कर लेंगे। ये तीन ना छोटे वाले आलू बॉयल करके रखे थे, तो मैंने इसे तीन से चार आलू मैंने इसे ग्रेट किया है। अगर आपके पास थोड़ा मीडियम साइज़ का आलू है तो आराम से दो आलू में भी आपके तीन से चार टिक्की बन के रेडी हो जाएगी। तो welcome है आप सभी का मेरे चैनल में foodlifeprocess में, जहां आप लोग को मिलती है बहुत ही सिंपल इजी रेसिपीज़, जिसे आप अपने घर पर एनी टाइम बना सकते हैं, क्योंकि सारे ingredients आपको अपने किचन में ही मिल जाएंगे। तो चलिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी रेसिपीज़ के लिए। वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और हाँ, रेसिपी अच्छी लगती है या नहीं लगती है, कोई कमी आपको नज़र आती है तो कमेंट करके ज़रूर बता दिया कीजिए कि आपको रेसिपी कैसी लगी एग्जैक्टली। अब हम इसमें ना मटर डालेंगे। मैंने ना फ्रेश मटर को मैंने मटर को पहले से ही बॉईल करके रखा हुआ था। आप चाहें तो फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मटर हम इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस एक से दो चम्मच के करीब हम मटर डालेंगे। उसके बाद हम इसमें कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। मटर को मैंने बॉयल इसलिए कर दिया ताकि ये हाथों से इजीली मैश हो सके, इसलिए हम मटर को बॉयल पहले से करके रखेंगे क्योंकि इसकी हमें टिक्कियाँ बनानी है। उसके बाद मैंने इसमें एक चॉप की हुई हरी मिर्ची डाली है। आप नमक डालेंगे, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच के करीब नमक डाली है और उसके बाद आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाली है और आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है। उसके बाद हम इसमें ना क्रिस्पीनेस लाने के लिए चावल का आटे का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहें तो कॉर्नफ्लोर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो चम्मच, दो से चम्मच से ज़्यादा मत डालिएगा, एक से डेढ़ चम्मच भी डालेंगे तो भी चल जाएगा। उसके बाद हम सारे ingredients को अच्छे से हाथों से के हेल्प से मिक्स कर लेंगे। हाथों से इसलिए मिक्स करना है ना ताकि हम साथ के साथ ना मटर को भी ना मैश करते हुए जाएं। और मटर को ना बॉयल करके ज़रूर डालिएगा या फिर आप फ्रोज़न मटर का ही इस्तेमाल करिएगा। सारे मसाले जैसे ही आलू के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और मटर भी अच्छे से मैश हो जाएगा तो इसे पाँच मिनट के लिए ना हम फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। क्योंकि मैंने ये आलू ना बहुत पहले ही बॉईल करके रख लिया था तो ये थोड़ा सा ना स्टिकीनेस सी आ रही है, इस वजह से मैं इसे पाँच मिनट में रख के सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। आप भी इस टिप को अपना सकते हैं, डेली कुकिंग में बहुत इजी टिप है और बहुत हेल्पफुल है। तो पाँच मिनट बाद मैंने इस में से निकाल लिया है और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है, हाथों में ज़्यादा चिपक नहीं रहा है। तो अब हम इसमें से गोल गोल पोर्शन लेंगे, थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेंगे और गोल गोल राउंड राउंड टिक्की की शेप के बनाते हुए जाएंगे। मैंने इससे चार से पाँच टिक्की बनाई है, ये बहुत ईजीली बन गई है। तो अगर आपको भी ऐसे कभी प्रॉब्लम आए ना तो आप भी अपना बैटर है या मसाला है उसे फ्रिज में रख दीजिएगा, वो अच्छे से कंसिस्टेंसी उसकी सेट हो जाएगी। शेप देने के टाइम ना आप अपने बन का साइज़ ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि ज़्यादा बड़ी टिक्की भी नहीं बन जाए आपकी और ना ज़्यादा छोटी। इतने बैटर में मैं पाँच, चार से पाँच ना मैंने टिक्की बना ली थी। ना डबल लेयर डबल टिक्की वाली ना burger बनाएंगे जो कि बहुत टेस्टी लगते हैं। तो हमारे सारी की सारी टिक्की बनके रेडी है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई करने के प्रोसेस में चलते हैं। करने से पहले मैं आपको सारी टिक्कियाँ दिखा देती हूँ। चार टिक्कियाँ बनके रेडी हुई हैं और बहुत ही अच्छे से इनका शेप आया है। फ्राई करने के लिए मैं इसे डीप फ्राई नहीं करूँगी, मैं इसको हल्का सा सेकने वाली हूँ, लेकिन फिर भी देखिएगा ये बहुत क्रिस्पी बनेगी। तो इसके लिए ना हम फ्राइंग पैन चढ़ा दे रहे हैं या फिर डोसा तवा है ना वो चढ़ा देंगे, उस पर तेल डालकर, एक चम्मच के करीब तेल डालकर उसे अच्छे से फैला देंगे और अपनी टिक्कियों को इसी तरीके से डाल देंगे, रख देंगे। आपको डीप फ्राई वाली टिक्कियाँ पसंद है तो आप इन्हें फ्राई भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। इसे मैं बस हल्का सा सेकने वाली हूँ, फिर फिर भी ये बहुत क्रिस्पी सिकाएंगे और क्रिस्पी टिक्कियाँ बन के रेडी होंगी। तो एक एक करके मैं इसे सारे के सारी टिक्कियों को, चारों टिक्कियों को डाल दे रही हूँ। अब मैं इसे हल्के हाथों से पलटती जाऊँगी। मेरा तवा जो है वो साइज़ में थोड़ा बड़ा है, इसलिए मैंने चारों टिक्कियों को एक साथ डाल दिया है। आप अपने तवा या कढ़ाई के साइज़ के अकॉर्डिंग अपनी टिक्कियाँ डालिएगा, ओवर क्राउड मत कर दीजिएगा वरना सिकाने में पलटने में दिक्कत होगी आपको, इसलिए बहुत आराम से और बहुत स्पेस के अकॉर्डिंग देखिएगा। चारों टिक्कियों को एक साइड से पलट दिया है। अब मैं इसे इस तरीके से हल्का हल्का प्रेस कर रही हूँ। ये टिक्की बिना मिर्च वाली है, ये स्पेशली मैंने अपनी बेटी के लिए बनाया है। इसमें मैंने थोड़ा सा प्याज डाला है। मैंने पहले भी बताया था, अगर आपको टिक्कियों में प्याज खाना पसंद है तो आप प्याज भी ऐड कर सकते हैं। बस प्याज को हमें बारीक बारीक चॉप करना है। और साथ के साथ हमारी बाकी टिक्कियाँ भी देख सकते हैं कितनी क्रिस्प होती जा रही है। मैं इसे थोड़ा सा और क्रिस्प करूँगी और ये बहुत कम तेल में अच्छे से सेका रही है। इसी तरीके से आप बहुत कम तेल में आलू की टिक्कियाँ बना के रेडी कर सकते हैं और ये बहुत क्रिस्पी लगती हैं। मैं अपनी बेटी के लिए जो मैं अलग से टिक्की बना रही हूँ उसको भी पलट देते हैं एक साइड से और उसको भी थोड़ा सा प्रेस करके सेक लेते हैं। तब तक मैं हमारी ये बाकी की टिक्कियाँ बन के रेडी।
हो चुकी हैं तो इन्हें हम निकाल लेते हैं, हटा देते हैं तवे से। बैकग्राउंड म्यूज़िक के लिए आप सब मुझे माफ़ कीजिएगा, मेरी छोटी बेटी है तो वो बैकग्राउंड म्यूज़िक देती रहती है साथ के साथ, तो साथ में उसे भी इंजॉय कर लीजिएगा। देख सकते हैं ये सारी टिकरियाँ कितनी क्रिस्पी लग रही हैं और बहुत ही इजीली मैंने इन्हें फ्राई किया है, बना के रेडी किया है और टेस्ट भी इनका बहुत गजब का है। तो इसी तरीके से आप अपनी सारी टिक्कियाँ बना लीजिएगा। मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारी सारी टिक्कियाँ सिका के कितनी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। बनाने के लिए आलू की टिक्की पूरी तरीके से रेडी है। तो चलिए burger बनाने चलते हैं। अब हम उसी तवे पे थोड़ा सा बटर डालकर बटर एकदम गरम पिघलने तक वेट करेंगे। उसके बाद अपने दोनों बन को ना डालकर अच्छे से दोनों साइड से ना उसे अच्छे से सेक लेंगे। उसके बाद हम इसमें इसका ना एक स्लाइस डाल देंगे। ज़्यादातर लोग केचप लगाना पसंद करते हैं तो आप इस पर केचप भी लगा सकते हैं या कोई चटनी, हरी चटनी लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। और आप लेयरिंग इसको ना अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, इसमें ऐसा नहीं है जो लेयरिंग मैंने बताई है वही आपको करनी है। उसके बाद मैंने इसमें चॉप्ड प्याज डाला है। उसके बाद फिर हम एक टिक्की डालेंगे और उसके बाद ना कटे हुए टमाटर डालेंगे। आप चाहें तो खीरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट और अच्छा आता है। मेरे पास इस वक्त खीरा अवेलेबल नहीं था तो मैंने इसमें ये पत्ता गोभी की लेयरिंग की है, वो बहुत टेस्ट लगती है। अगर आपके पास लेटस के पत्ते हैं तो वो भी डाल सकते हैं और अगर मेयोनीज़ नहीं है तो मेरी तरह इसमें फ्रेश cream डाल सकते हैं, वो भी अच्छा लगता है। उसके बाद हमने डबल लेयर वाली टिक्की का burger बनाया तो दूसरी हाँ टिक्की डालकर ऊपर से दूसरा बन वो डाल दिया है। अब दो मिनट हम इसे इसी तरीके से सेक लेंगे और हमारा burger बनके रेडी है। मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना ज़्यादा टेस्टी बना है। देख सकते हैं आप इसे केचप के साथ, टमाटो केचप के साथ या किसी चटनी के साथ सर्व कीजिए, सबके साथ बहुत अच्छा लगता है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस, मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल पर नया है, वीडियो पर फर्स्ट टाइम आया है तो सब्सक्राइब का आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, thanks for.